हलो एंड वेलकम टू स्टड़ी आईक्यू इस वीडियो में मैं करंट अफेर्ज में कवर करूँगा बुक्स एन ओथर्ज इसमें सिरफ किसी खास महिने के नहीं 2016 में जो भी मुख्य है सबसे इंपॉर्टेंट बुक्स लिखी गई हैं वो मैं कवर करूँगा लगभग 25 से 30 बुक्स हैं जो इस साल इंपॉर्टेंट हैं जो एक्जाम में आने के जिनके चांसे ज़्यादा हैं इसे आप किसे भी आने वाले एक्जाम में जैसे SBI क्लर्क, IBPS, PO क्लर्क या फिर United India Assurance वगारा इन एक्जाम में आप इनके कोश्चन देखेंगे एक से दो कोश्चन हर एक्जाम में Books and Authors पर पूछे जाते हैं इसमें मैं जनवरी से लेके और अब तक यानि की लगभग 12 से 13 मई तक बिलकुल लेटेस जो भी important books हैं वो सारी cover करूँगा सो ज्यादा विलम ना करते हुए मैं शुरू करता हूँ सबसे पहली book इमरान हश्मी की किताब जिसका नाम है The Kiss of Life तो ये किताब इमरान हश्मी ने लिखी है और इनके साथ Mr. Bilal Siddhi की इन दोनों ने मिलकर ये लिखी है ये कहानी है इमरान हश्मी के दो साल के बच्चे की जो cancer जिसको हो गया था लेकिन इमरान हश्मी के लड़के ने cancer को मात दे दी आयान हश्मी इनका नाम है इनके लड़के का और इसी पर एक भावनात्मक ये कहानी है जिसका नाम है The Kiss of Life अगली किताब है अगली किताब है ये बहुत ज़्यादा है क्योंकि एक बहुत ही महान अंत्रिक्ष वग्यानिक ने लिखी है जिनका नाम है Scott Kelly ये NASA अमरिका की organization NASA के scientist है और अभी-अभी ये लोटे है अंत्रिक्ष से 340 दिन लगभग एक साल ये अंत्रिक्ष में रहे और इनका Guinness World Record भी इनोंने बनाया इनके जो भाई है वो जुडवा है इनके और वो भी एक अंत्रिक्ष वेग्यानिक है So Scott Kelly ने अंत्रिक्ष से वापस आने के बाद अपने जो experiences है वो इस किताब के अंदर लिखे है जिसका नाम है Endurance My Year in Space and Our Journey to Mars यानि मंगल घ्रह पर मेरी यात्रा और मेरा एक साल अंत्रिक्ष के अंदर इस किताब का नाम है Endurance बहुत ही जादे important question है और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि NASA के कौन से scientist है जिन्रोंने 340 दिन space के अंदर बिताए तो ये है Scott Kelly अगली किताब है The Making of India The Untold Story of British Enterprises authored by Kartar Lalwani So Kartar Lalwani ने ये किताब लिखी है ये बहुत कम ऐसी किताबों में से है जिसके अंदर ये बताया गया है कि Britishers ने भारत में क्या कुछ सकारात्मक चीजें भी की तो इसमें British Enterprise ने जैसे जो Railways है Railways Britishers ने बनाया था इस तरह से बहुत सारे भारत के अंदर infrastructure projects हैं जो Britishers की देन है ये कहना मुश्किल होगा कि क्या हमी इनको Britishers के बिना भी बना सकते थे या नहीं या बनाते तो फिर कब बनाते या फिर Britishers के आने से कितना फायदा और कितना नुकसान हुआ ये कहना मुश्किल है लेकिन इसमें कुछ सकारात्मक पहलू भी British राज के अंग्रेजी राज के भारत के अंदर तर्शाए गए है ये किताब है The Making of India The Untold Story of British Enterprises इनको लिखा है करतार ललवानी ने अगली किताब है Blood on My Hands Confessions of Staged Encounters by Kishale Bhattacharji बहुत ही ज़्यादा important किताब है ये और वो इसलिए क्योंकि Army की एक Act होती है जिसे बोलते है Armed Forces Special Power Act जिसमें हमारी Army को ऐसे विशेश अधिकार दिये जाते हैं और बहुत ज़्यादा विशेश अधिकार दिये जाते हैं Insurgent Areas के अंदर जैसे जमू कश्मीर के अंदर या Manipur के अंदर So North East के अंदर Army ने अपने इन विशेश अधिकारों का कई बार दुरुपयोग किया है इसके उपर ये किताब लखी गई है In fact कई बार Army ने कुछ fake encounter भी किये हैं तो ये सब दर्शाया है किशाले भटाचार जी ने अपनी किताब Blood on My Hands के अंदर अगली किताब है ये रजनी कांथ की बेटी और महशूर actor धनुष की पतनी इनका नाम है एश्वरिया धनुष इन्होंने अपनी आतम कथा लिखी है जिसका नाम है Standing on an Apple Box तो ये तमिल फिल्म इंडस्ट्री की महशूर फिल्म मेकर है और तमिल फिल्म इंडस्री को कहा जाता है कॉलीवुड तो ये आपको याद रखना है ये धनुष जो एक्टर है इनकी वाइफ है एश्वरिया धनुष और रजनी कांथ की बेटी हैं इन्होंने किताब लिखी है अपनी आतम कथा Standing on an Apple Box अगली बुक ये काफी इन्होंने किताब है और शौर शौर्ट एक्जाम में आपसे पूछेंगे शत्रुगन सिना की जिन्दगी के उपर उनकी जीवनी लिखी है भारती परधान ने इस किताब का नाम है Anything But Khamosh शत्रुगन सिना के जो रिष्टे हैं वो BJP से कि कुछ बड़े निताओं से बहुत अच्छे नहीं है और बेबाग बोलने के लिए ये काफी महीर हैं आउट स्पोकन है और यही कुछ पहरू दर्शाएं हैं इसमें ऐसा कहा जाता है कि BJP के अंदर दो गुठ हैं एक के अंदर हैं मोधी, जेटली और ये सब लेडर और दूसी तरफ हैं मुरली, मनुहर, जोशी और अडवानी और इस तरह के लोग तो ऐसा माना जाता है कि शत्रुगन सिना अडवानी वाले खेमे में है और अकसर BJP के खिलाफ भी ये बोलने के लिए जाने जाते हैं अगली किताब है जो बहुत ही ज़्यादा important किताब है जिसका नाम है Fixed Cash and Corruption in Cricket इसको लिखा है महशूर जनलिस्ट शांतरु गुहा रेने इस किताब के अंदर खासकर Bombay के अंदर ऐसा दिखाए गया है कि किस तरह से जो वहाँ पे सरगना है जो माफिया है वो सटा बाजी करता है cricket के अंदर और cricket के अंदर किस तरह से जो करुप्शन का जहर है वो घुला हुआ है तो इसको दर्शाती है किताब Fixed Cash and Corruption in Cricket हिमालियाज की खुबसूरती किन और के अंदर the cultural heritage of trans हिमालियाज trans हिमालियाज किसे बोलते है trans हिमालियाज में कई हिमालियाज के beyond जो परवतों की श्रिंखला हैं उन्हें trans हिमालियाज कहते है जैसे काराकॉरम के पहाड़ हैं या लदाग के पहाड़ हैं ये सब trans हिमालियाज के अंदर आते हैं इसे लिखा है retired IS officer Mr. P.S. नागी लॉक्टस ने और इस किताब को release किया खुद Ministry of Culture ने Ministry of Culture में हमारे जो Minister of State हैं वो हैं महेश शर्मा उन्होंने खुद इस किताब का विमोचन किया अगली किताब गांधी जी के उपर लिखी है गांधी जी की जीवनी लिखी है इसमें गांधी जी के जीवन के कई ऐसे पहलू तरशाएं हैं जो अंचुए अब तक रहे तो ये किताब लिखी है परमोद कपूर ने नाथुराम गोड से एक हत्यारे की कहानी इस किताब को लिखा है अनूप सर्देसाई ने और ये अगेन एक कॉंट्रोवर्शल किताब है और ये कॉंट्रोवर्शल व्यक्ति भी हैं बहुत सारे लोग इनके खिलाफ हैं और बहुत सारे लोग इनको सपोर्ट भी करते हैं और ये लिखी है अनूप सर्देसाई ने अपीजे अब्दुलकलाम जी की एक किताब है जिसका नाम है ट्रांसेंडेंस ट्रांसेंडेंस जिसमें उन्होंने अपने अध्यात्मिक experiences को दिखाया है बताया है प्रमुक स्वामी जी महराज के साथ ये बहुत important question है और अभी जो exam conduct हुए है जैसे railways वगारा के exam है उनमें कई बार exam में ये question repeat हुआ है और आने वाले exam में भी ये short question है अभी जैसे अभी अभी जी लिखी हुई जितनी भी किताब है वो exam में काफी frequently पूछी जा रही है इस किताब का नाम है Transcendence Spiritual Experiences with प्रमुक स्वामी जी महराज ममता पेनर जी द्वारा भी किताब रिलीज की गई जिसका नाम है Tolerance महशूर अंतराष्ट्रिय लेखी का J.K. Rowling जो Harry Potter की किताबे लिखती है वो Harry Potter का अगला पार्ट ला रही है जिसका नाम है Harry Potter and the Cursed Child Harry Potter and the Cursed Child किताब का नाम आपको याद रखना है और J.K. Rowling की अभी अभी एक और किताब भी आई है ये है वो किताब Fantastic Beasts and Where to Hide Them Where to Find Them Fantastic Beasts and Where to Find Them सो ये भी काफी इंपोर्टेंट बुक है J.K. Rowling द्वारा अमर चितर कथा ने एक किताब लॉंच करी है जिसका नाम है A Kingdom for His Love इसमें दो ऐसे वेक्तियों की कहानी है जो काफी प्यार में है और सारी बाधाओं को वो हटा कर उनकी जो कहानी है वो अमर हो जाती है संस्कृत का एक play है उसके उपर ये based है और इसको दो लोगों ने मिलके लिखा है एक है वानी महेश और दूसरे हैं शिनी एंटोनी किताब का नाम है A Kingdom for His Love अगली किताब है जो कि मेरे ख्याल से सबसे important book है ये short-short question है आने वाले exam में क्योंकि इस किताब को मिला है इस साल का परतिष्ठित William E. Colby Award William E. Colby Award बहुत ही परतिष्ठित अवार्ड में से है 2016 के लिए इस किताब को मिला है और इस किताब को release खुद किया हमारे राश्पती प्रणम मुखर जी ने ये किताब है निसिध हजारी की किताब है जिसका नाम है Midnight's Furies The Deadly Legacy of India's Partition इस किताब के अंदर बहुत सारी सचाईयां बताई गई है जैसे जब partition हुआ तो किस तरह से जो उस तरफ के लोग जो इस तरफ आते थे और इस तरफ के जो उस तरफ उनमें कैसे riots होते थे किस तरह से भरी हुई जो train है वो लाशों से भरी हुई train दूसरी तरफ जाती थी किस तरह से दंगे भढ़कते थे और बहुत सारी ऐसे इस किताब में चीजें दिखाई गई हैं बताई गई हैं जो बहुत ज़दा disturbing है इस किताब को मिला है William E. Colby Award ये भी आपको याद रखना है और इसको लिखा है निसिद हजारी ने प्रणव मुखर जी इन्होंने कई सारे पार्ट लिखे हैं किताब का नाम है The Turbulent Years 1980 से लेके 1996 तक और इसका second edition अभी अभी रिलीज हुआ है इस साल सो किताब का नाम है The Turbulent Years जितने भी परमवीर चकर विजएतां है परमवीर चकर होता है जो सबसे बड़ा bravery award है भारत के अंदर जो wall time के अवक दिया जाता है ये आपको याद रखना है कि परमवीर चकर सिर्फ bravery award है लेकिन ये दिया जाता है सिर्फ wall time के वकद अगर कोई war नहीं है तो ये अवार्ड नहीं दिया जाएगा ये आपको याद रखना है तो परमवीर चक्र के विजेता है अभी तक 21 भारतियं हैं जिने परमवीर चक्र मिला हुआ है मिल चुका है सबसे पहले थे मेजर सोमनात शर्मा जिने परमवीर चक्र मिला था 1947 के अंदर और सबसे आखरी थे कैप्टन विक्रम बत्रा को मिला था कारगिल वार के वक्त 1999 में उसके बाद से अब तक लगभग लगभग 18 साल हो चुके हैं किसी को भी परमवीर चक्र नहीं मिला है तो परमवीर चक्र के जो विजेता हैं जो हमारे सबसे भादुर सैनिक हैं उनकी जिन्दगी के उपर ये किताबे लाँच करी हैं कॉमिक्स लाँच करी है जिनका नाम रखा गया है वीर गाथा यानि जैसे आप कोई कॉमिक्स पढ़ते हैं, जिनमें हीरो होते हैं, कोई कॉमिक के जो आइकोन है, जैसे नागराज या सूपर कमांडो ध्रूव या उनकी बजाए इसके अंदर हीरो होंगे हमारे परम वीर चकर विजेता, तो ये बहुत पैट्रियोटिसम के लिए किया गय एक किताब रिलीज हुई है, श्री दुरगा सब्तश्टी के नाम से, और इसको लिखा है, डॉक्टर संदीप जोशी ने इसको कमपाइल किया है, जो गॉडएस दुरगा है, उनके उपर ये बुक है, इसको खुद रिलीज किया, इसका किताब का विमोचन किया परधान मंत चंद्रा, बहुत महशूर व्यक्ति, सुभास चंद्रा, बुक का नाम है The Z Factor, जवाला नहरू की जिंदगी पे एक बुक है, जिसका नाम है जवाला नहरू and the Indian Policy in Perspective, यानि जवाला नहरू और भारतिये राजनिती पर एक विचार, इसको एडिट किया है P.J. Alexander, Professor Alexander, एक ग मारू भारत, सरू भारत, यानि की My India, Noble India और इस किताब को लिखा है मशूर, मशूर जैन गुरू जिनका नाम है रतन सुंदर सुरी स्वर्जी महराज, किताब का नाम है मारू भारत, सरू भारत, एक किताब है, बिलकुल अभी अभी लॉंच हुई है मई के पहले हफते के अ कर लेता है, उसका order माना जाता है, सो काफी controversial ये book है, और जिहाद के उपर ये किताब है, जो Middle East के अंदर, जो West के अंदर, जो जिहाद चल रहा है, उसके उपर ये किताब है, और इसको लिखा है Mr. Patrick Cockburn, सो ये है नाम, किताब के उपर जो लेखक का नाम भी है, Patrick Cockburn, सो अभी क 2015 में इने दादा साहिब फाल के अवर्ड भी मिला था, और इनके जीवन के उपर ये किताब लिखी है, असीम चाबडा ने, असीम चाबडा, महशूर जनरलिस्ट, और शशी कपूर, इस किताब का नाम है, शशी कपूर, दा हाउस होल्डर, दा स्टार, दा हाउस होल्डर, इन पर देश ध्रो का आरोब भी लगाते हैं, so India versus Pakistan, why can't we just be friends, भारत और पाकिस्तान, हम दोस्त क्यों नहीं हो सकते, ये किताब लिखी है, हुसैन हकानी ने, सो ये थे कुछ books, important books, जो 2016 में लिखे गए, और static GK के अलावा, current affairs में ये question काफी important है, static GK के अंदर भी books and authors पर question आते हैं, लेकिन उसमें सिर्फ वो question आते हैं, जो famous books हैं, उसके question आते हैं, एक बात और, आपको सिर्फ books and author में यहीं तक नहीं रुपना है, आपको ऐसी किताब के लिए, जैसे Nobel Prize मिला literature के लिए, Alexandra, शायद सुचलोविच उनका नाम था, तो उन्होंने कुन सी किताब लिखी, या माल लीजिए किसी को कोई, और बहुत ही महशूर prize मिलता है, तो उसको वो किस किताब के लिए मिला, ये सब सवाल काफी पूची जाते हैं, तो आपको ये महशूर किताब थी, तो उन्होंने अभी just expire होने से पहले एक book लिखी थी, Go Set a Watchman, Go Set a Watchman अमेरिका की best seller थी 2015 में, तो अगर कोई लेखा किया लेखी का उनकी death हो जाती है, तो वो obituary के अंदर आ जाता है, लेकिन वो, क्योंकि वो news में आ जाती है, अपने death की वज़े से, इस झाल